अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद प्राप्त करेगा, किसको राजनीतिक लाभ होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, सारी बात बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि वाले जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है। प्रयासरत कार्यों में सफलता मिलेगी, सरकारी नौकरी मिलने का प्रबल योग बन रहा है। यदि आपने कोई प्रतियोगी परीक्षा दे रखा है तो उसमें सफलता मिलेगी। जो भी आपकी इच्छाएं हैं, महत्वाकांक्षाएं हैं, पूर्ण होगा। समय महत्वपूर्ण चल रहा है। चारों तरफ से धन लाभ होगा। धन के क्षेत्र में वृद्धि का योग बन रहा है। नए व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। खासतौर से जो विद्यार्थी हैं, खिलाड़ी हैं, उनके लिए समय उत्तम चल रहा है। परिस्थिति आपके अनुकूल है। समय का सदुपयोग करिए। सावधानी क्या बरतनी है, एकाग्र होकर अपने कार्य क्षेत्र में लग जाइए। बहुत बड़ी सफलता मिलने का योग बन रहा है। उपाय क्या करना है, आज आपको उपाय करना है कि संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करना चाहिए। सवेरे प्रातः काल उठ के माता पिता का चरण स्पर्श करें। ओम घृणी सूर्याय नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा खर्च लिए हुए होगा। आय से ज़्यादा व्यय हो सकता, तो खर्च पर नियंत्रण करने की जरूरत है। कारण चिंता रहेगी, मानसिक उद्विग्नता बनी रहेगी, अकारण मन में असुरक्षा की भावना डेवलप हो सकती है। पराक्रम से धन लाभ होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, भाई बहनों के भाग्य के लिए बड़ा अच्छा समय चलूंगा, भाग्योदय होगा, भूमि भवन वाहन खरीद सकते हैं। परिवार में चतुर्थिक विकास से मन प्रसन्न रहेगा। यदि आप कोई सरकारी नौकरी के लिए प्रतियोगी परीक्षा आपने दे रखा है तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी, आध्यात्मिक विकास होगा, पत्नी का सहयोग मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी कि अपने कार्य के प्रति केंद्रित हो और लक्ष्य के प्रति केंद्रित होकर कार्य करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? सफेद वस्त्र का दान करें, असहाय को भोजन करावें, दूध दही आटा यह दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है डार्क नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि ले जातक हैं, ध्यान रखना है कि आज जो आपकी समय है बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार क्या होता है कि सत्य और स्पष्ट कोई सुनना नहीं चाहता, तो आप सत्य और स्पष्ट बोलते हैं, जिसके नाते आपके अपने ही लोग शत्रु हो जाते हैं, विरोधी सक्रिय हो जाते हैं। किंतु चिंता की कोई बात नहीं है, रोग और शत्रु परास्त होंगे, आपकी समस्याओं का समाधान होगा और सत्य कटु से बोलने से परहेज करें। आर्थिक लाभ होने की संभावना बन रही है। साहित्य लेखन से धन मिलेगा, कीमती सलाह से धन अर्जित करेंगे। अगर आप विधि के क्षेत्र में कार्य करते हैं तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी। लेखन, साहित्य, एकेडमिक कैरियर के क्षेत्र में आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। कृषि भूमि खरीदने का अवसर मिलेगा।
प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। माता पिता के सहयोग से कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं, उसकी प्रबल संभावना बन रही है। पत्नी से काफी सपोर्ट मिलेगा। बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? पॉजिटिव सोचे, निगेटिव सोच से बचे। उपाय क्या करना? हरा चारा या हरा मटर अपने हाथ से गाय को खिलावें या अपनी बहन को हरे रंग का कोई वस्त्र गिफ्ट करें, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है लाइट हरा, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि की जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि आपका मन बहुत चंचल है, एकाग्रता का अभाव है। कहते हैं कि एकाग्रता है आत्म साक्षात्कार की कुंजी होती है। अगर आपने एकाग्र नहीं किया तो आपका कार्य बनते बनते बिगड़ सकता है। विद्यार्थियों के लिए एकाग्र होना बहुत जरूरी है क्योंकि परीक्षा का समय चल रहा है। तो आपकी विद्या बुद्धि में वृद्धि होगी और बौद्धिक क्षमता के बल पर धन अर्जित करेंगे। पढ़ाई लिखाई, करियर, एकेडमिक के लिए समय बहुत अच्छा चल रहा है, तो खूब मेहनत करिए, बड़ी सफलता मिलेगी। माता पिता के आशीर्वाद लें और भगवान हनुमान जी की आराधना करें और रोग और शत्रु पर विजय प्राप्त करेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, न तो किसी को तनाव दें न तो तनाव लें। अपना एकदम निष्पक्ष होकर के, तटस्थ होकर के अपना कार्य करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? किसी गरीब व्यक्ति को या दीन दुखी असहाय को दूध पिलावें, खाना खिलावें और उनकी मदद करिए। सफेद रंग का वस्तु दान करिए। ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का आप जप कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है ऑफ व्हाइट, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि की जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि आलस्य आपका सबसे बड़ा शत्रु है। आलस्य में अपना समय और प्रमाद में समय नष्ट न करें। आय व्यय में संतुलन स्थापित करना आपके लिए उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य से लाभ मिलेगा, आत्मबल में बढ़ोतरी होगी, आय के स्रोत बढ़ सकता है। रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी, माइंस पर अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। राजनीतिक क्षमता में वृद्धि होगी, शासन सत्ता सरकार से लाभ मिलेगा। आपके पुराने मित्र मिलेंगे और कुछ रुका हुआ धन मिलेगा, उससे आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी। माता जी का सुख मिलेगा, पिता का सुख मिलेगा, पत्नी और माता के संबंधों में सुधार होगा। हेल्थ वेल्थ को लेकर के आपकी चिंता समाप्त होगी। बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको कोई बड़ा कार्य अचानक होने से आपके घर में खुशियों का माहौल रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? मध्यम मार्ग अपनावें। उपाय क्या करना? दाल भरी पूड़ी गौशाला में दान करें। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है छः, हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपके आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी।
मान सम्मान मिलेगा, प्रगति होगी, विद्या से धन लाभ होगा। कुछ बड़ा कार्य करेंगे जिससे आप पुरस्कृत किए जा सकते हैं, सम्मानित किए जा सकते हैं। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। शेयर से, ट्रेडिंग से, फाइनेंस से और विधि के क्षेत्र से धन अर्जित करेंगे। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी। माता पिता का सुख मिलेगा। तेज गति की गाड़ी न चलावें। किसी महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। कोई आपका पुराना मित्र होगा जो सहयोग करेगा, आपको अच्छा गाइड करेगा। किताबें लिख सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं, पत्रकारिता के क्षेत्र में आपका बड़ा नाम होगा। यदि आप विधिवेत्ता हैं, मैनेजमेंट के क्षेत्र में या फाइनेंस के क्षेत्र में कार्य करते हैं तो आज आपको अनुकूल सफलता मिलते हुए दिख रही है। आवेश में आके कोई कार्य न करें। सावधानी क्या बरतनी है? अपनी योजनाएं गुप्त रखें, किसी को न बतावें। उपाय क्या करना? हरा चारा दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। भगवान श्री गणेश की आराधना करना अच्छा रहेगा। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप करें। भगवान श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हल्का आसमानी और लक मीटर है आपका आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको चतुर्दिक लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। माली हालत अच्छी होगी, सुख के संसाधनों में उत्तरोत्तर बढ़ोतरी होगी। घर बनाने का सुंदर अवसर प्राप्त होगा। समय का सदुपयोग करने की जरूरत है। विवाद इत्यादि में समय व्यतीत न करें। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। न्यायालय में अगर कोई भी कार्य चल रहा होगा आपका वाद विवाद, तो उसमें आपको निस्तारण होगा और उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी, जीत मिलेगी। माली हालत में सुधार होगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे। आपका जो तनाव की स्थिति बनी हुई है वो तनाव समाप्त होगा। माली हालत अच्छी होगी। कृषि भूमि खरीद सकते हैं। पिता के सहयोग से कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं। आप उतावलेपन में कोई कार्य न करें और कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो बड़ों की राय जरूर लें। सावधानी क्या बरतनी है? आय और व्यय पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है? मोती या चांदी का चंद्रमा या सफेद वस्त्र दान करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि आपको बेवजह गुस्सा आएगा, एग्रेशन में रहेंगे, तो इस पर कंट्रोल करने की जरूरत है। आय से अधिक व्यय हो सकता है, जिससे मानसिक उद्विग्नता हो सकती है। दूर देश की यात्रा होगी, क्रोध पर नियंत्रण करें, भावेश में आके कोई कार्य न करें, दिल के बजाय दिमाग की सुने। जब भी दिल से कोई कार्य करेंगे आप परेशानी में पड़ सकते हैं, संकट में पड़ सकते हैं, तो अपने मन मस्तिष्क की बात को सुने तब कार्य करें। घर बनाने का योग बन रहा है, रुका हुआ धन प्राप्त होगा। प्रॉपर्टी इत्यादि में विवाद की स्थिति बनी रहेगी। संतान से मन प्रसन्न रहेगा। आप छोटी छोटी बात को लेकर अपने संबंध खराब कर लेते हैं। जो संबंध बहुत कीमती होता है, बनाने में आपको वर्षों टाइम लगता है, बिगाड़ने में एक सेकंड लगता है। तो ये सब अपने को थोड़ा संयमित और संतुलित रखने का प्रयास करें, अच्छा रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी है कि अपने गुस्से पर कंट्रोल करें और लेन देन एकदम ना करें। किसी व्यक्ति से जैसे स्ट्रेंजर से लेन देन करेंगे तो दिक्कत होगी, तो किसी भी स्ट्रेंजर से कोई लेन देन ना करें। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, उनको चोला अर्पित करें और शनिदेव के मंत्रों का भी जप करें। ओम संग शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते धनुराशि की। जो धनुराशि के जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि अनेक प्रकार के स्रोत से आय का जरिया प्राप्त होगा। चोट चपेट लग सकती है, तो चोट चपेट द्रुत गति की गाड़ी न चलावें, कंट्रोवर्सी में ना पड़े, विवाद के बजाय मध्य मार्ग अपनाना आपके लिए अच्छा रहेगा। रुका हुआ धन मिलने की संभावना बन रही है। किसी महिला मित्र के द्वारा आज आपको धोखा मिल सकता है। कोई मित्र आज आपके कार्यों में नुकसान पहुंचा सकता है। कई बार क्या होता है कि सेंटिमेंट में आके लिया गया निर्णय नुकसानदेह होता है, तो आज आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। शेयर ट्रेडिंग में पूंजी कतई निवेश न करें। यदि आप शिक्षा के क्षेत्र में पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा है। व्यापारिक की स्थिति अच्छा है, किताब लिख सकते हैं, ग्रंथ लिख सकते हैं। यदि एकेडमिक करियर को लेकर परेशान है या कोई प्रतियोगी परीक्षा का आपने साक्षात्कार दिया हुआ है तो आपका कहीं चयन हो सकता है। लेक्चरर हो सकते हैं, प्रवक्ता हो सकते हैं, किसी विभाग के चोटी हो सकते हैं। सावधानी क्या बरतनी है, मध्य मार्ग अपनाना आपके लिए अच्छा रहेगा, विवादों से बचें। उपाय क्या करना, पीला वस्त्र दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। गाय को दाल भरी चने की पूड़ी खिलाना शुभद रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि की जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण चल रहा है। आलस्य का परित्याग करें, रोग और शत्रु प्रभावी होने की कोशिश करेंगे, विवाद होगा, विवादों से बचें। भूमि भवन वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा। बेवजह तनाव रहेगा। संततियों से थोड़ा वैचारिक मतभेद रहेगा, किंतु संततियों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। संतान से लाभ होगा। यात्रा तीर्थाटन देशाटन होने की संभावना बन रही है। आध्यात्मिक विकास होगा। कंस्ट्रक्शन के कार्यों से लाभ होगा। यदि आप आयात निर्यात की प्लानिंग करते हैं तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी। रुका हुआ धन मिलेगा। कुछ पुराने मित्र मिलेंगे जो आपको तनाव दे सकते हैं। सावधानी क्या बरतनी है, मुकदमे इत्यादि से बचें। उपाय क्या करना है, काला तिल दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम संग शनैश्चराय इस मंत्र का कम से कम चौबीस बार एक माला जप जरूर करें, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। शुभ अंक के साथ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। आइए बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि अपने मन पर नियंत्रण रखें। राज सत्ता सरकार से लाभ मिलेगा, आपके आत्मबल में बढ़ोतरी होगी। अगर नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो नई नौकरी मिलने की संभावना बन सकती है। हेल्थ को लेकर के सचेत रहें।
कोई भी हेल्थ अगर खराब होता है तो उसको हल्के में न लें, रोग और शत्रु को हल्के में कतई न लें और नए तरह के कार्य करेंगे। शिक्षा के क्षेत्र से धन अर्जित करेंगे। कंस्ट्रक्शन, माइंस, कर, ऑर्गेनिक, पेट्रोलियम के क्षेत्र से नए तरह का व्यापार करेंगे। सरकारी योजनाओं से लाभ मिलेगा। विदेश जा सकते हैं। माताजी का सहयोग मिलेगा। पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? साझेदारी में व्यापार करने से बचें। उपाय क्या करना? काली गाय को हरा चारा खिलावें। शम्मी का पत्ता शनिदेव को अर्पित करने से आपको लाभ होगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना क्या बहुत सेंसिटिव है, छोटी छोटी बातें आपको बहुत बुरा लगता है, तो व्यापार को और सेंटिमेंट को एक में न मिलाइए, नहीं तो नुकसान होगा। प्रोफेशनल और इमोशनल रिश्ते को दोनों दो तरीके से डील करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आपको धन लाभ होने की संभावना बन रही है, यात्रा हो सकता है, भाग्य में बढ़ोतरी होगी, संततियों का सुख मिलेगा, संतान से वैचारिक मतभेद रहेगा। नौकरी में पदोन्नत का योग बन रहा है, दूर देश की यात्रा हो सकती है, विदेश शिक्षा के लिए जा सकते हैं। पढ़ाई लिखाई करियर को लेकर के आज का दिन बहुत बेहतर है। यदि आज आप खेल के क्षेत्र में कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इंडस्ट्री लगा सकते हैं। एकेडमिक करियर अच्छा होगा, पांडित्य कर में रुचि बढ़ेगी, मंदिर इत्यादि का निर्माण करा सकते हैं। सावधानी क्या बरतनी है? छोटी छोटी बातों से परेशान न हो। उपाय क्या करना है? पीला वस्त्र सुहागन महिला को दान करें और हल्दी की एक गांठ अपने पर्स में रखें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब प्रगति करिए, आपका चतुर्थिक विकास हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में बढ़ोतरी हो, आपकी मनोरथ संकट मोचन हनुमान जी की कृपा से पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है आठ, तो खास तौर से आठ, सत्रह, छब्बीस तिथि के जो जन्म जातक है तो उनका मूलांक होता है आठ। जो आठ नंबर वाले जातक हैं उनके लिए वर्ष प्रॉपर्टी को लेकर के बहुत अच्छा है। रोग और शत्रु पर प्रभावी रहेंगे। अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, माता पिता की राय लेकर के किसी कार्य को करें। आपके अंदर अपरिमित ऊर्जा है, ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करें। माता पिता की बात को सुने, किसी महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, प्रॉपर्टी त्याग से लाभ मिलेगा। अगर कोई भी कोर्ट कचहरी में मुकदमा चल रहा हो तो आपको विजयश्री मिलेगी। धन धान की स्थिति मजबूत होगी, घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं। जनवरी से लेकर के जनवरी, फरवरी, मार्च यह बहुत ही शानदार पीरियड है। उत्तरोत्तर विकास होगा, प्रॉपर्टी खरीदेंगे, घर में नया मेहमान आएगा। अप्रैल, मई, जून पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है, बच्चों से वैचारिक मतभेद रहेगा, बड़े अधिकारी से लाभ मिलेगा और किसी महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। जुलाई, अगस्त, सितंबर आपको कुछ बड़ा लाभ मिलेगा। गोल्डन समय है आपका। विरोधी परास्त होंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे। कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आपके लिए बहुत ही अच्छा है, स्वर्णिम समय है। इसमें चतुर्थिक विकास होगा, धन की स्थिति बहुत अच्छी होगी, आप उत्तरोत्तर आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्सा नहीं करना है, चैनलाइज होकर कार्य करना है और सिंसियरिटी से काम करना आपके लिए बेहतर होगा। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, शनिदेव को सरसों का तेल दान करें, काली वस्तु का दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, हैप्पी बर्थडे। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि ये जो सप्ताह होता है सात दिन, ये सात दिन सात ग्रहों के लिए महत्वपूर्ण है। सोमवार चंद्रमा के लिए, मंगलवार हनुमान जी के लिए, मंगल ग्रह के लिए, बुधवार बुध के लिए, माता दुर्गा के लिए, गणेश जी के लिए, बृहस्पति देवगुरु बृहस्पति के लिए और भगवान विष्णु के लिए, शुक्र शुक्र ग्रह के लिए और माता लक्ष्मी जी के लिए, शनिवार शनिदेव के लिए, रविवार भगवान सूर्य के लिए। तो देखा जाए तो सातों दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है। सातों दिन के कोई न कोई स्वामी होते हैं। अगर कुंडली के हिसाब से ग्रहों की पोजीशन खराब है तो आप दिन के हिसाब से स्वामी के मंत्रों का जप करें या जो इष्ट हैं उनकी आराधना करें तो आपकी परेशानियां होगी दूर। आज हम आपको बताएंगे कि यदि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह के दोष होने के नाते वैवाहिक जीवन दुखी है, परेशान है, संतान उत्पत्ति नहीं हो रहा है, आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ रहा है, प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद हो रहा है, इन सब तमाम कारणों से अगर आपको दिक्कत है तो आज आप तीन उपाय करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एक तो यदि आपकी कुंडली में एक चार सात आठ बारह में मंगल है, मांगलिक हो गए आप, मांगलिक के नाते आपकी मैट्रिमोनियल प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो इसके लिए क्या करें, हनुमान जी की आराधना करिए। हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र का जप करिए और एक माला हवन करिए प्रत्येक मंगलवार, कम से कम इक्कीस मंगलवार करें, आपके लिए अच्छा होगा। नौकरी में दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, श्री हनुमते नमः, श्री हनुमते नमः, इस मंत्र का जप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा।